यादव पूरी रणनीति तैयार करते नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं जयंत चौधरी पर भी दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि पश्चिमी यूपी से तमाम यहां पर संगठनों के पदाधिकारियों को पार्टी में शामिल करवाना कहीं ना कहीं राजनीतिक आधार को बढ़ाता है। अमन जी से अगला सवाल रहेगा। अमन जी, जो स्थिति इस वक्त बनती हुई नजर आ रही है, चुनाव बिल्कुल पास आ चुके हैं, समाजवादी पार्टी में बताया जा रहा है कि पंद्रह ऐसे दूसरी पार्टियों के विधायक जो हैं या फिर पूर्व में विधायक और संगठनों के यहाँ पर पदाधिकारी समाजवादी पार्टी को ज्वाइन कर चुके हैं। विशेष तौर पर क्या मेरठ, बागपत या जो पश्चिमी यूपी का पूरा इलाका है, यहाँ पर जयंत चौधरी की काट निकालने के लिए समाजवादी पार्टी को मजबूत करना चाहते हैं akhilesh yadav, और क्या इसमें सफल हो पाएंगे?
देखिए, बिल्कुल, कुछ दिनों पहले जब राहुल गांधी न्याय यात्रा के जरिए अलीगढ़ पहुंचे थे तो वहां पर बहुत सारे जो लोक दल के, के जो कार्यकर्ता थे वहां पर अपने झंडे लेकर पहुंचे थे। इससे समझा जा सकता है कि किस तरह से जो पश्चिम यूपी है उसके अंदर जो इंडिया गठबंधन अपनी नज़रें लगाए हुए, क्योंकि यहाँ पर जयंत चौधरी जो उनके पहले साथी थे, जैसे ही BJP में पहुँचते हैं तो यहाँ पर जो स्थिति मजबूत लग रही थी वो कमज़ोर हो जाती है। और यहाँ पर अगर साध पाए, यानी कि जो कह सकते हैं कि पश्चिम यूपी की जो राजनीति है अगर उसको साध पाए यहाँ पर अखिलेश और राहुल गांधी, तो यहाँ पर कुछ उनको फायदा हो सकता है, क्योंकि ऐसे में ना सिर्फ BJP, ना सिर्फ कांग्रेस, सपा, बसपा, बल्कि इस समय ऐसा लग रहा है कि जो भी नाराज़ है वो अपने दल बदलने को आतुर है, चाहे BJP के हों। जैसा हमने देखा कि जिस तरह से सिंधिया को जो सीट दी गई है गुना की, उसके बाद वहाँ से केपी यादव लगातार नाराज़ बताए जाते हैं। अगर हम जो राजस्थान की बात करें, यहाँ पर जो चूरू सीट है उससे जो सांसद हैं राहुल, वो भी खासे नाराज़ हैं और वो भी कांग्रेस पार्टी के संपर्क में बताए जा रहे हैं। तो ऐसे तमाम सारी जगह हैं और सिर्फ जगह नहीं बल्कि दल भी ऐसे बहुत सारे हैं जो एक दूसरे के टच में हैं, लगातार संपर्क में हैं। क्योंकि आप बिहार में देखिए जहाँ पे चिराग पासवान लगातार जिस तरह नाराज़ चल रहे हैं, उसको उनको लेकर जो तेजस्वी हैं वो भी बयानबाजी कर रहे हैं कि हमने किसी को रोका नहीं है, जो भी आना चाहता है वो हमारे साथ आ सकता है। इसी तरह से akhilesh yadav भी लगातार जो है मायावती को अपने साथ लेकर आने का कह सकते हैं प्रोसेस कर रहे हैं। इसके अलावा जो और बाकी नेता हैं जो BJP से असंतुष्ट हैं वो भी शायद सपा का रुख कर सकते हैं। तो ऐसे में लगातार जो जो अपनी सियासी ज़मीन है दिनेश, उसको मजबूत करने के लिए सियासी पार्टियां जो है, राजनीतिक जो भी दल हैं, वो खुद को मजबूत करना।
अमन जी, रोकना चाहूंगा, क्या किसान आंदोलन चुनाव में एक अहम रोल निभाने वाला है? क्या जयंत चौधरी किसान आंदोलन के चलते और उन्होंने एनडीए खेमे में आने का जो फैसला किया है, वहां से भारतीय जनता पार्टी को यहां पर कोई ठेस पहुंचने वाली है?
देखिए, मुझे बिल्कुल पहुंचने वाली है और जाहिर बात है कि जयंत चौधरी ने पहले बहुत सारी ऐसी बातें कही हैं जो किसानों के हक में उन्होंने बातें कही हैं, तमाम सारे ट्वीट उनके वायरल हो रहे हैं, तमाम सारे वीडियो भी उनके निकल कर सामने आ रहे हैं। लेकिन हाँ, ये मान सकते हैं आप कि जिस तरह से जयंत चौधरी BJP का उन्होंने रुख किया है, कोई भी ये मान नहीं रहा था कि वो इतनी सारी बातें कहने के बाद जो है BJP में शामिल होंगे। लेकिन अब चूंकि वो शामिल हो चुके हैं, दो सीटों पर चुनाव लड़ जो लड़ रहे हैं एनडीए की तरफ से, और उनके एक कह सकते हैं खेमे के एक विधायक को मंत्री भी बनाया जा चुका है। तो ऐसे में पूरी तरह से मान लिया जाए कि वो BJP के साथ हो गए हैं, तो क्या अब किसान उनके साथ आते हुए नजर आएंगे? जो वोट बैंक उनका एक समय मजबूत था, क्या वो उनके साथ रहेगा? क्योंकि ये भी खबरें लगातार सामने हैं कि तमाम सारे विधायक उनके नाराज हैं, अगर उनकी नाराजगी दूर नहीं कर पाए तो उनके लिए सीटें जीतना मुश्किल हो जाएगा।
बिल्कुल, यहाँ पर जयंत चौधरी के लिए संगठनात्मक रूप से पश्चिमी यूपी में अपनी जो राजनीतिक पकड़ है उसको मजबूत रखना चुनौतीपूर्ण हो चुका है, क्योंकि तमाम ये खबरें सामने आ रही थी कि बागपत या फिर मुजफ्फरनगर सीट आरएलडी को दी जा सकती है और यहाँ से जयंत चौधरी चुनावी हुंकार भरते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन अब जयंत चौधरी ने चुनाव ना लड़ने का फैसला किया है। ऐसे में देखना यह होगा कि akhilesh yadav जो इस वक्त जयंत चौधरी के राजनीतिक चिर प्रतिद्वंदी बन चुके हैं, क्या उनको अब यूपी में, पश्चिमी यूपी में फायदा मिलता हुआ नजर आता है। फिलहाल न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।